हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आपकी तैयारी बढ़िया चल रही होगी। उसी तैयारी में ऐड ऑन करने के लिए हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी का pt 365 डिस्कस कर रहे हैं। इसके पहले दो वीडियो रिकॉर्ड किए जा चुके हैं, आज ये तीसरा वीडियो है और इस वीडियो में हम अल्टरनेटिव एनर्जी यानी कि वैकल्पिक ऊर्जा से संबंधित करंट अफेयर डिस्कस करेंगे और साथ ही जो मिसलेनियस टॉपिक हैं, टॉपिक नंबर एट, इनको भी हम डिस्कस करेंगे। इन टॉपिक को डिस्कस करने के पहले जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम इसमें से कुछ एमसीक्यू सॉल्व करते हैं और अगर आप ये सारे एमसीक्यू इजीली सॉल्व कर ले रहे हैं, इसका मतलब आपके ये सारे टॉपिक पढ़े हुए हैं और लगभग तैयार हैं, तो आप किसी और टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करिए। आइए चलते हैं हम अपने एमसीक्यू पे। आइए हम पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, नाभिकीय विखंडन न्यूक्लियर फिजन और नाभिकीय संलयन न्यूक्लियर फ्यूजन से संबंधित सही कथनों का चुनाव करना है। पहला कथन है, नाभिकीय विखंडन प्रकृति में सामान्य रूप से घटित होता है, जबकि नाभिकीय संलयन प्रकृति में सामान्य रूप से घटित नहीं होता है। दूसरा कथन है, नाभिकीय विखंडन की तुलना में नाभिकीय संलयन अभिक्रिया में बहुत कम रेडियोधर्मी अपशिष्ट उत्पन्न होता है। आपको इन दोनों में से सही कौन सा है ये चूज करना है। पहला ऑप्शन है केवल एक, दूसरा ऑप्शन है केवल दूसरा सही है, तीसरा है दोनों सही हैं और चौथा ऑप्शन है कोई भी सही नहीं है। आप इसको पॉज करके अच्छे से पढ़ के इसका अपना राइट आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर है खा, केवल दो सही है, क्योंकि नाभिकीय विखंडन प्रकृति में सामान्य रूप से घटित नहीं होता है। नाभिकीय संलयन, नाभिकीय संलयन प्रकृति में समान रूप से घटित होता है। जैसे सूर्य में नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया होती है और वह सामान्य रूप से यानी कि नेचुरली घटित होता है नाभिकीय संलयन, लेकिन नाभिकीय विखंडन हमको करना पड़ता है प्रयोगशाला में। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे टोकामक, टोकामक एक शब्द चर्चा में था, इसका संबंध निम्नलिखित में से किससे है? पहला, लोथल में हुई नवीन पुरातात्विक खोज से, दूसरा रशियन डिफेंस सिस्टम से, तीसरा ऑप्शन है नाभिकीय संलयन का एक उपकरण है ये, और चौथा ऑप्शन है पूर्वी अफ्रीकी, उत्तर पूर्वी अफ्रीकी जनजाति का नाम है टोकामक। इनमें से राइट आंसर चूज करना है। पॉज करके आप अपना आंसर सेलेक्ट करिए। इसका राइट आंसर है नाभिकीय संलयन का एक उपकरण, ऑप्शन थर्ड इसका राइट आंसर है। नाभिकीय संलयन का एक उपकरण है टोकामक, एक नाभिकीय संलयन का एक उपकरण है। थर्ड क्वेश्चन है, बहुचर्चित लिथियम ट्रायंगल, लिथियम ट्रायंगल में कौन-कौन से राष्ट्र सम्मिलित हैं? लिथियम ट्रायंगल आपने नाम सुना होगा, काफ़ी चर्चा में रहता है लिथियम। इसमें से आपको राइट आंसर चूज करना। पहला ऑप्शन है अर्जेंटीना, बोलीविया और चिली। दूसरा ऑप्शन है यूक्रेन, आर्मेनिया, रोमानिया। तीसरा ऑप्शन है चीन, अफगानिस्तान, ताजिकिस्तान और चौथा ऑप्शन है इथोपिया, केन्या, सोमालिया।
इनमें से कौन सा राइट है, जिस राइट आंसर है जिसे हम लिथियम लिथियम ट्रायंगल के नाम से जानते हैं। पॉज करके अपना राइट आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर है option A, Argentina Argentina, Bolivia और चिली। इनको, इन तीनों को सम्मिलित रूप से लिथियम ट्रायंगल का नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिथियम से संबंधित सही कथनों पर का चुनाव करना। लिथियम से संबंधित सही कथनों का चुनाव करना। पहला कथन है, ऑस्ट्रेलिया लिथियम का विश्व का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता देश है। ऑस्ट्रेलिया लिथियम का विश्व का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता देश है। दूसरा ऑप्शन है, विश्व के लगभग 48 परसेंट लिथियम भंडार ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से आते हैं। और तीसरा ऑप्शन है, भारत अपनी सभी आवश्यकताओं के लिए लिथियम का आयात करता है। अपनी सभी आवश्यकताओं के लिए लिथियम का आयात करता है। चीन और हांगकांग इसके सबसे बड़े आपूर्तिकर्ता देश हैं। इन तीनों में से आपको सही आंसर चूज करना है। विकल्प देख लेते हैं। पहला विकल्प है केवल एक और दो सही है। दूसरा विकल्प है केवल दो और तीन सही है। तीसरा विकल्प है, शायद आपको विजुअल हो, तीसरा विकल्प है केवल एक और तीन सही है। और चौथा विकल्प है उपरोक्त सभी। आप इसको पॉज करके अपना राइट आंसर दें। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, केवल एक और तीन, पहला और तीसरा राइट है। ऑस्ट्रेलिया लिथियम का विश्व का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता देश है, यह राइट है। विश्व का के लगभग 48 परसेंट लिथियम भंडार भंडार ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से पाए जाते हैं, यह रॉन्ग है, क्योंकि लगभग 48 परसेंट लिथियम भंडार ऑस्ट्रेलिया में नहीं, यह दक्षिण अमेरिका में पाए जाते हैं। तीसरा ऑप्शन है भारत अपनी सभी आवश्यकताओं के लिए लिथियम का आयात करता है, ये सही है, सभी आवश्यकताओं के लिए लिथियम का आयात करता है और इसके सबसे बड़े आपूर्तिकर्ता चीन और हांगकांग है, इसलिए ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाइड्रोजन ईंधन से संबंधित तकनीकों के संबंध में सही विकल्प चुनना है। कुछ कथन दिए गए हैं जो कि हाइड्रोजन ईंधन से संबंधित तकनीकों से रिलेटेड हैं। पहला कथन है, हाइड्रोजन फ्यूल सेल को समय समय पर बैटरी की तरह रिचार्ज करने की आवश्यकता नहीं होती। दूसरा दूसरा कथन दिया है, हाइड्रोजन आधारित आंतरिक दहन इंजन आईसी इंजन पारंपरिक आंतरिक दहन इंजन के समान सिद्धांतों पर ही कार्य करता है। यह केवल पेट्रोलियम ईंधन के स्थान पर हाइड्रोजन का उपयोग करता है। इसमें से आपको राइट आंसर चूज करना है कि सही विकल्प कौन सा है। क्या केवल पहला सही है, केवल दूसरा सही है, पहला और दूसरा दोनों सही हैं, पहला और दूसरा दोनों सही हैं या इनमें से कोई भी सही नहीं है। आपको इसमें राइट आंसर चूज करना है और पॉज करके राइट आंसर चूज करिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ग। ऑप्शन ग इसका राइट आंसर। इनमें से दोनों हाइड्रोजन फ्यूल सेल को समय समय पर बैटरी की तरह रिचार्ज करने की आवश्यकता नहीं होती है और आंतरिक हाइड्रोजन आधारित आंतरिक दहन इंजन में पेट्रोलियम जो पारंपरिक आंतरिक दहन इंजन है उसी के समान, उसी के सिद्धांतों पर ही कार्य करता है और यह पेट्रोल के स्थान पर हाइड्रोजन का यूज करता है। आइए अब हम इनके टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं। हमारा पहला टॉपिक है नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर फ्यूज़न। ये सुर्खियों में क्यों है? क्योंकि कैलिफोर्निया के कुछ वैज्ञानिकों ने नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के जरिए निवल ऊर्जा का उत्पादन किया है। अब ये निवल ऊर्जा, नेट एनर्जी क्या है? नेट एनर्जी होता है कि इस, इस एनर्जी उत्पादन के लिए कितनी एनर्जी का खपत हुई है, कितना एनर्जी लगी है। मान लेते हैं ई वन एनर्जी का इसमें खपत हुई है इसके इस यूनिट के द्वारा। कोई भी कंपनी है जो एनर्जी उत्पादन का काम करती है, उस कंपनी के संचालन में कितनी संचालन और उत्पादन प्रक्रिया में ई वन एनर्जी लगी है और इसने ई टू एनर्जी का उत्पादन किया है। इसका जो भी आएगा टोटल वो कहलाएगा नेट एनर्जी। तो इसका उत्पादन अभी किया, इसलिए यह चर्चा में था। और इस, इस टेक्नोलॉजी में, इस प्रक्रिया में इन्होंने लेजर टेक्नोलॉजी का उपयोग किया है, लेजर टेक्नोलॉजी का उपयोग किया है। अब इससे कुछ तथ्य देख लेते हैं इसके। इन्होंने इग्निशन स्तर को प्राप्त किया है। इग्निशन स्तर क्या है कि इग्निशन स्तर पर नाभिकीय अभिक्रिया की प्रक्रिया में प्रयुक्त ऊर्जा से कहीं अधिक ऊर्जा का उत्पादन होता है। सेम चीज़ जो नेट एनर्जी है वह अगर ये प्लस में आएगी, नेट एनर्जी प्लस में आएगी और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में रहेगी तो उसी को हम इग्निशन स्तर कह देते हैं। जैसे नाभिकीय अभिक्रिया की प्रक्रिया में प्रयुक्त ऊर्जा, इस प्रक्रिया में प्रयुक्त ऊर्जा, जैसे कंपनी के संचालन में कितनी इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी खर्च हुई उस एनर्जी को ले लेंगे और जितनी एनर्जी उत्पादित हुई उस फैसिलिटी द्वारा उसको ले लेंगे। जब वह कहीं अधिक सरप्लस होगा, बहुत ज़्यादा सरप्लस में होगा, तब हम उसे इग्निशन स्तर कह देते हैं। तो ऐसा पहली बार हुआ है कि नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया में वैज्ञानिकों को इग्निशन स्तर की प्राप्ति हुई हो। अब इसे कैसे क्रियान्वित किया गया? नेशनल इग्निशन फैसिलिटी द्वारा हाइड्रोजन के नाभिक को गर्म और संपीड़ित करने के लिए शक्तिशाली लेजर्स का उपयोग किया गया। हाइड्रोजन के जो भी नाभिक होंगे इनको गर्म करने के लिए लेजर टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया। ये अत्यधिक शक्तिशाली लेजर टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है। जब नाभिक आपस में जुड़ते हैं तो वे भारी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न करते हैं, इससे संलयन अभिक्रिया प्रारंभ हो जाती है। जब यह ऊर्जा संलयन अभिक्रिया शुरू करने के लिए प्रयुक्त ऊष्मा के बराबर या उससे अधिक हो जाती है तो इस घटना को इग्निशन कहा जाता है। ये हम पहले ही समझ चुके हैं। अब देख लेते हैं नाभिकीय संलयन क्या है। नाभिकीय संलयन प्रक्रिया जिसमें दो हल्के परमाणु नाभिक नाभिक आपस में मिलकर एक भारी परमाणु नाभिक का निर्माण करते हैं और इस प्रक्रिया में बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है, इसे ही नाभिकीय संलयन कहते हैं। इसमें ध्यान दीजिएगा कि हल्के परमाणु नाभिक का होना आवश्यक है। अगर हम इस हल्के परमाणु नाभिक के स्थान पर भारी परमाणु नाभिक ले लेंगे तो इससे रिक्वायर्ड एनर्जी उत्पन्न नहीं होगी और उल्टा एनर्जी का खर्च हो जाएगी, लेकिन उतनी एनर्जी उत्पन्न नहीं हो पाएगी। इसलिए हल्के परमाणु नाभिक का होना अति आवश्यक है। नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया में दो हल्के हल्के परमाणु नाभिक को आपस में मिलाकर भारी मात्रा में एक भारी परमाणु नाभिक का निर्माण करते हैं और इसी प्रक्रिया में एनर्जी हमको मिलती है। अब ये हल्के परमाणु नाभिक इस डायग्राम में आप देखिए, ये जैसे ड्यूटेरियम और ट्रिटियम, ये हल्के परमाणु नाभिक हैं। अब इनको आपस में मिलाकर एक भारी परमाणु नाभिक हीलियम बनाया गया और इसी प्रक्रिया में ऊर्जा भी मुक्त होती है और कुछ न्यूट्रॉन भी मुक्त होते हैं। संलयन अभिक्रियाएं पदार्थ की प्लाज्मा अवस्था में होती हैं। प्लाज्मा अवस्था क्या है? यह एक गर्म आवेशित गैस के रूप में होता है और धनात्मक आयनों और मुक्त गति वाले इलेक्ट्रॉनों से बना होता है। प्लाज्मा अवस्था में मटेरियल के धनात्मक आयन और इसमें उच्च गति से चलने वाले मुक्त गति वाले इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसमें ठोस, तरल और तीनों और गैस तीनों अवस्थाओं के गुण होते हैं। प्लाज्मा अवस्था में ठोस, तरल और गैस तीनों अवस्थाओं के गुण होते हैं। आइए देख लेते हैं कि नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन में मेन अंतर क्या है। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी किए हम लोग। नाभिकीय विखंडन दो छोटे छोटे कणों में विखंड विखंडित हो, दो छोटे छोटे नहीं, एक्चुअली ये बहुत सारे कणों में ऐसे विखंड विखंडित होते चले जाते हैं। ये एक श्रृंखला का रूप ले लेते हैं, इसको कंट्रोल करना फिर मुश्किल हो जाता है। नाभिकीय विखंडन के तहत नाभिक छोटे छोटे कणों में विखंडित होते हैं, इसके परिणामस्वरूप अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा मुक्त होती है। जबकि संलयन में के तहत दो हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं, जिससे अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा मुक्त होती है। नाभिकीय विखंडन प्रकृति में सामान्य रूप से घटित नहीं होता है, ये याद रखिएगा। इसको लेबोरेटरी में एक्सपेरिमेंट किया जाता है, क्योंकि इस नाभिकीय विखंडन करने के लिए न्यूट्रॉन की बमबारी करने की आवश्यकता होती है। उच्च गति वाले न्यूट्रॉन की आवश्यकता होती है, इनकी बमबारी की जाती है हल्के नाभिकों में, तब जाके ये संपीड़ित होके भारी नाभिक का निर्माण करते हैं। जबकि नाभिकीय संलयन यह सामान्य परिघटना, प्रकृति में होने वाली सामान्य परिघटना है। इसका उदाहरण सूर्य है। आप इसमें एक ट्रिक है, जैसे अगर आपको भूल जाता हो कि नाभिकीय विखंडन सामान्य रूप से होता है या नाभिकीय संलयन, तो नाभिकीय संलयन संलयन से याद रखिएगा।
सूर्य, संलयन सूर्य, सूर्य प्रकृति में पाया जाता है। और सूर्य में कौन सी प्रक्रिया होती है? नाभिकीय संलयन प्रक्रिया होती है, नाभिकीय विखंडन नहीं होता। विखंडन करने के लिए, और वैसे भी आप ऐसे याद, याद रख सकते हैं कि, कि प्रकृति सिर्फ सृजन करती है, कोई भी चीज़ बनाती है, संलयित करती है। प्रकृति संलयित करती है और हम लोग उसको विखंडित कर देते हैं। तो विखंडन हमारे द्वारा किया जाएगा, मैन मेड है, और संलयन प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, प्रकृति में सामान्य रूप से पाया जाता है। इसका उदाहरण सूर्य है। नाभिकीय विखंडन सूर्य में नहीं होता, याद रखिएगा। तारों में नाभिकीय संलयन होता है, संलयन से सूर्य याद रखिएगा, तो आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होगा। और संलयन के लिए अत्यधिक उच्च ताप और उच्च दाब की आवश्यकता होती है। संलयन के लिए उच्च ताप और उच्च दाब की आवश्यकता होती है, जबकि विखंडन के लिए उच्च गति की आवश्यकता होती है। और गति किसकी चाहिए हमको? न्यूट्रॉन को उच्च गति की आवश्यकता होती है। जितनी तेज गति से न्यूट्रॉन हल्के नाभिक में टकराएगा, उतनी ही तेज गति से ये आपस में जुड़कर, दो हल्के नाभिक आपस में जुड़कर एक भारी नाभिक का निर्माण करेंगे। इस, इससे अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा पैदा होती है, इससे भी अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा पैदा होती है। अंतर ये है कि भारी नाभिकों की अभिक्रिया से ऊर्जा उत्पन्न होने की संभावना ना के बराबर होती है। इसमें अगर हम भारी नाभिक नाभिकों को ले लेते हैं तो इससे ऊर्जा उत्पन्न होने की संभावना ना के बराबर होती है। इसका एक नाभिकीय विखंडन का एग्जाम्पल क्या है? यू टू थर्टी फाइव पर न्यूट्रॉन की बौछार या बमबारी की जाती है और अस्थिर समस्थानिकों में रेडियो एक्टिव क्षय होता है और इसमें ड्यूटेरियम और ट्रिटियम के बीच संलयन करवाया जाता है। अब नाभिकीय संलयन में कौन कौन सी चुनौतियां हैं नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया में? इसमें धनात्मक रूप से आवेशित नाभिकों के बीच मजबूत प्रतिकर्षी स्थिर वैद्युत वैद्युत बल उन्हें नज़दीक आने से रोकता है। इससे नाभिकों के टकराव और संलयन की प्रक्रिया बाधित होती है। नाभिकों के बीच एक स्थिर वैद्युत बल होता है जो कि प्रतिकर्षी प्रतिकर्षण का काम करता है, जिसके कारण से नाभिकों के टकराव और संलयन की प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न होती है। और यह कब होता है? स्थिर वैद्युत बल की तुलना में नाभिकों के बीच जब आकर्षण बल अधिक हो जाता है तो संलयन अभिक्रिया शुरू होती है। जब आकर्षण नाभिकों के बीच जब आकर्षण बल अधिक हो जाएगा, इन दोनों के बीच आकर्षण बल अधिक हो जाएगा, स्थिर वैद्युत बल मतलब जो बल इनको स्थिर रखे हुए उससे अधिक हो जाएगा, तब इन दोनों में संलयन की प्रक्रिया आरंभ हो जाएगी। नाभिकीय आकर्षण बल परमाणु नाभिक में मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को आपस में जोड़े रखने में मदद करता है। ऐसी स्थिति तब उत्पन्न होती है जब तापमान बढ़ता है, जिससे आयनों की गति तीव्र हो जाती है। मान लीजिए कि ये कोई मटेरियल है, इसका तापमान आप बढ़ाएंगे तो इसमें जो भी आयन होंगे जो भी आयन होंगे इनकी गति तीव्र हो जाएगी और जितनी तेज़ी से ये मूव करेंगे उतने ही ज़्यादा चांस रहेंगे कि ये एक दूसरे से आपस में टकराएंगे और जितनी ज़्यादा नज़दीक आते जाएंगे उतनी ही संलयन की अभिक्रिया की संभावना बढ़ती चली जाएगी।
संलयन की अभिक्रिया आरंभ होने के लिए कुछ शर्तें हैं, जैसे इसका टेम्परेचर 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस से अधिक होना चाहिए, मतलब minimum 100 million degree centigrade temperature होना चाहिए, और दीर्घ अवधि तक उच्च ताप और उच्च दाब व घनत्व को बनाए रखा जाना चाहिए ताकि संलयन अभिक्रियाओं की दर बढ़कर उस स्तर पर पहुंच जाए जहां से आवश्यक ऊर्जा का उत्पन्न होना शुरू हो जाए। अब नाभिकीय संलयन दो प्रकार से होता है, मुख्य रूप से दो प्रकार से होता है। एक होता है इन इनर्शियल और मैग्नेटिक, जड़त्वीय नाभिकीय संलयन और चुंबकीय नाभिकीय संलयन। अब इसमें जड़त्वीय संलयन का उपयोग किया गया, ये जो प्रक्रिया एनआईएफ द्वारा संचालित की गई थी उसमें नाभिकीय इनर्शियल फ्यूजन का उपयोग किया गया था। इसमें क्या करते हैं कि लेजर या आयन बीम को कुछ मिलीमीटर व्यास वाले ईंधन के कैप्सूल, ईंधन का ईंधन क्या है, नाभिकीय संलयन में ईंधन क्या यूज करते हैं, नाभिकीय संलयन में जैसे मान लेते हैं कि इसमें you deuterium use किए, ड्यूटेरियम यूज किए। अब ड्यूटेरियम का एक छोटा सा ऐसे कैप्सूल लेंगे और इस पर लेजर लाइट के द्वारा, कंसंट्रेटेड बीम के द्वारा इसमें तीव्र गति से लेजर लाइट प्रवेशित करवाएंगे और ये अत्यधिक सटीक रूप से संकेंद्रित होते हैं, जिससे इनका टेम्परेचर बढ़ता है, तेज़ी से बढ़ता है। एक अन्य विधि है चुंबकीय संलयन। इसके तहत संलयन अभिक्रिया को आरंभ करने के लिए उच्च दबाव वाले चुंबकीय क्षेत्र द्वारा सैकड़ों घन मीटर प्लाज्मा को एक मिलीग्राम घन मीटर से कम घनत्व तक संपीड़ित और गर्म किया जाता है। एक मिलीग्राम पर घन मीटर, बहुत छोटा सा पार्ट लेते हैं और इसको गर्म किया, इसको गर्म करते हैं, तब ये ये विधि कौन सी कहलाती है, चुंबकीय संलयन। एक होती है जड़त्वीय संलयन और एक होती है चुंबकीय संलयन। एक बार और देख लेते हैं, हो सकता है अभी आपको क्लियर ना हुआ हो। जड़त्वीय संलयन में क्या होता है कि लेजर या आयन बीम कुछ मिलीमीटर व्यास वाले ईंधन के कैप्सूल पर अत्यधिक सटीक रूप से केंद्रित होते हैं। एक ईंधन जो भी होगा उसका एक कैप्सूल लेंगे, इसका व्यास कुछ मिलीमीटर ही होगा। अब इस पे लेजर बीम को संकेंद्रित करेंगे जिससे इसका टेम्परेचर बढ़ेगा और नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया उत्पन्न होगी। अब चुंबकीय संलयन में क्या करते हैं कि इसके तहत उच्च दबाव वाले चुंबकीय क्षेत्र द्वारा एक हाई मैग्नेटिक फील्ड डेवलप करेंगे और उसको हम क्या करेंगे कि सैकड़ों घन मीटर प्लाज्मा को एक मिलीग्राम घन मीटर से कम घनत्व तक संपीड़ित करेंगे। मान लेते किसी एक मटेरियल है, उसको प्लाज्मा अवस्था, उसकी प्लाज्मा अवस्था की एक हज़ार एक हज़ार मान लेते हैं घन मीटर है, एक हज़ार मीटर मीटर क्यूब है इसका अभी। अब हम इसको संपीड़ित करके एक मिलीग्राम एक मिलीग्राम पर घन मीटर में कर देते हैं, इसको संपीड़ित कर देते हैं। अब इसको गर्म करेंगे तब जाके विद्युत चुंबकीय संलयन अभिक्रिया प्रारंभ होगी। चुंबकीय संलयन की तुलना में जड़त्वीय संलयन के माध्यम से ब्रेक इवन एनर्जी स्तर को प्राप्त करना अपेक्षाकृत आसान होता है। क्यों जड़त्वीय संलयन की प्रक्रिया आसान होती है? क्योंकि इसमें प्लाज्मा का उपयोग, प्लाज्मा की अवस्था तक जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। इसमें डायरेक्ट लेजर बीम, एक छोटा सा कैप्सूल लेंगे ईंधन का, इसमें हम लेजर बीम डालेंगे तो ये गर्म हो जाएगा। ये आसान होती है जड़त्वीय संलयन की प्रक्रिया। लेकिन चुंबकीय संलयन आसान इसलिए नहीं होती क्योंकि इसमें प्लाज्मा को संभालना बहुत मुश्किल हो जाता है, इसीलिए ब्रेक इवन एनर्जी जड़त्वीय संलयन के द्वारा आसानी से प्राप्त की जा सकती है। जब संलयन अभिक्रिया द्वारा विमुक्त ऊर्जा प्लाज्मा को गर्म करने के लिए उपयोग की उपयोग की गई ऊर्जा के बराबर हो जाती है तो इसे ब्रेक इवन एनर्जी कहते हैं। ये एक ब्रेक इवन एनर्जी हो गया, एक हमने पढ़ा इग्निशन, ये दोनों लगभग सेम कॉन्सेप्ट हैं। अब देख लेते हैं संलयन के लाभ क्या है। इससे ऊर्जा प्रचुर मात्रा में होती है, ईंधन बड़े पैमाने पर उपलब्ध होता है, इससे कार्बन डाइऑक्साइड जैसी हानिकारक गैसों का उत्सर्जन नहीं होता है और नाभिकीय विखंडन की तुलना में बहुत कम रेडियो अपशिष्ट पदार्थ उत्पन्न होता है। नाभिकीय विखंडन में रेडियोधर्मी अपशिष्ट पदार्थ भी उत्पन्न होता है, लेकिन नाभिकीय संलयन में रेडियोधर्मी अपशिष्ट पदार्थ ना के बराबर उत्पन्न होता है, इसको याद रखिएगा। अब इसमें भी एक देख सकते हैं आप, नेचर को देख सकते हैं कि सूर्य में क्या होता है, सूर्य में संलयन होता है और संलयन की प्रक्रिया में रेडियोधर्मी अपशिष्ट कम निकलता है। यानी कि जब किसी चीज़ का सृजन प्रकृति करती है तो उसमें अपशिष्ट ना के बराबर बनता है, और जब हम उसको मॉडिफाई करने की कोशिश करते हैं तो उससे अपशिष्ट बहुत ज़्यादा बनता है। विखंडन हमारे द्वारा किया जाता है, ये याद रखिएगा। संलयन प्रक्रिया में चुनौती क्या है कि तापमान बहुत ज़्यादा हमको चाहिए और पदार्थ केवल प्लाज्मा अवस्था में मौजूद होता है। हाई टेम्परेचर पे पदार्थ प्लाज्मा अवस्था में मौजूद होता है और इसके प्लाज्मा के साथ काम करना, प्लाज्मा को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। उच्च तापमान के कारण संलयन अभिक्रियाएं आसानी से नियंत्रित नहीं होती हैं। अब देख लेते हैं वैश्विक स्तर पर शुरू की गई पहलें। International thermonuclear experiment reactor assembly एक बनाई गई और चीन का एक कृत्रिम सूर्य है, ये आप सुना होगा, ईस्ट ईस्ट नाम से है, प्रायोगिक उन्नत सुपर कंडक्टिंग टोकामक चीन द्वारा डिजाइन किया गया है। ये प्रायोगिक उन्नत सुपर कंडक्टिंग टोकामक, ये इसको आर्टिफिशियल सूर्य का नाम दिया गया है। यह एक उपकरण है जो कि सूर्य में जारी परमाणु संलयन प्रक्रिया का अनुसरण करता है। यह चीन द्वारा बनाया गया है, ईस्ट नाम है इसका। S S T two tokamak, यह प्रायोगिक संलयन रिएक्टर के रूप में S S T two tokamak की स्थापना कर भारत ने इस दिशा में अपना प्रयास शुरू कर दिया है। ये S S T two tokamak Gujarat के प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान में स्थित है। Joint European torus J E T, इसका मुख्य उद्देश्य भविष्य में नाभिकीय संलयन आधारित ग्रिड ग्रिड ऊर्जा के लिए रास्ता तैयार करना है।
अब देख लेते हैं कि international thermonuclear reactor experimental reactor ये क्या है। यह दुनिया का सबसे बड़ा टोकामक है। अब टोकामक क्या है? यह एक चुंबकीय संलयन का उपकरण है। टोकामक एक चुंबकीय संलयन का एक उपकरण है। इसे नाभिकीय संलयन को ऊर्जा के बड़े पैमाने के और कार्बन मुक्त स्रोत के रूप में व्यवहार में लाने के लिए डिजाइन किया गया है। यह सूर्य और तारों को ऊर्जा देने वाले सिद्धांत पर आधारित है। टोकामक क्या है? चुंबकीय संलयन या नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया का एक प्रक्रिया में उपयोग होने वाला एक उपकरण है। इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट रिएक्टर कहाँ अवस्थित है? यह दक्षिणी फ्रांस में अवस्थित है। ये याद रखिएगा इसकी location. I T E R international thermonuclear experiment reactor दक्षिणी फ्रांस में अवस्थित है और इसे भारत सहित 35 देश डेवलप कर रहे हैं। टोकामक में गर्म प्लाज्मा का संलयन करने के लिए शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र का उपयोग किया जाता है। इसके परिणामस्वरूप तापमान 150 मिलियन डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तक पहुंच जाता है। इसका उपयोग हम भाप उत्पादन करने के लिए कर सकते हैं और इस भाप से टरबाइन और जनरेटर के द्वारा बिजली पैदा कर सकते हैं। दूसरा टॉपिक है small modular reactor. Small modular reactor S M R. यह सुर्खियों में क्यों है? क्योंकि नीति आयोग के क्योंकि नीति आयोग के सदस्य ने सुझाव देते हुए कहा है कि सरकार को छोटे मॉड्यूलर रिएक्टर स्थापित करने पर ध्यान देना चाहिए। परमाणु जो बड़े परमाणु रिएक्टर हैं अब उनके स्थान पर वो तो हैं जो हैं, लेकिन बड़े अब नए बड़े परमाणु रिएक् परमाणु रिएक्टर स्थापित करने की जगह पे कुछ हमको छोटे मॉड्यूलर रिएक्टर भी स्थापित करने पर जोर देना चाहिए। इससे देश की ऊर्जा ज़रूरतों को पूरा करने एवं पुराने थर्मल पावर प्लांट्स को बदलने में मदद मिलेगी। आइए अब जान लेते हैं स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर के बारे में। यह उन्नत परमाणु रिएक्टर होते हैं। इन रिएक्टरों की प्रत्येक यूनिट 300 मेगावाट इलेक्ट्रिक मेगावाट तक विद्युत उत्पादन कर सकती है। यह पारंपरिक ऊर्जा रिएक्टरों की उत्पादन क्षमता का लगभग एक तिहाई है। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के बारे में देख लीजिए। इसकी स्थापना संयुक्त राष्ट्र संघ के अधीन वैश्विक एटम्स फॉर पीस संगठन के रूप में उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। यह परमाणु ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग हेतु स्थापित एक वैश्विक केंद्र है। भारत इसका सदस्य है। याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी में भारत इसका सदस्य है। 175 देश इसमें शामिल हैं। इसका कार्य क्या है कि परमाणु तकनीक के सकुशल, सुरक्षित और शांतिपूर्ण उपयोग को सुनिश्चित करना, अपने सदस्य देशों के बीच वैज्ञानिक और तकनीकी जानकारी के साझाकरण को प्रोत्साहित करना। और इसमें नीति निर्माणकारी निकाय है, बोर्ड ऑफ गवर्नर, और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है।
अब इसमें ऐसा है, मतलब एक रिपोर्ट है कि इसमें वर्तमान में 18 देशों में 70 से अधिक स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर की संकल्पनाएं विकास के अधीन हैं। स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर के लाभ क्या हैं? इससे फुटप्रिंट कम होता है, ऐसे स्थानों पर लगाए जा सकते हैं जहां बड़े परमाणु संयंत्र नहीं लगाए जा सकते। ये वहनीय है क्योंकि इकाइयों के विभिन्न घटकों का अलग अलग निर्माण किया जा सकता है और फिर उन्हें असेंबल किया जा सकता है, किसी भी जगह पे भेज के असेंबल किया जा सकता है, इसलिए यह वहनीय भी है। लेकिन बड़े परमाणु रिएक्टर में ऐसा मुश्किल होता है। इससे बचत भी होती है, लागत और निर्माण में लगने वाले समय को कम कर सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी ने स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर और उनके अनुप्रयोगों के आलोक में एक मंच की स्थापना की है। यह मंच स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर के विकास के सभी पहलुओं से संबंधित सहयोग को बढ़ावा देने हेतु एक वन स्टॉप शॉप के रूप में कार्य करेगा। माइक्रो रिएक्टर, स्मॉल मॉड्यूलर मतलब ये जो भी परमाणु रिएक्टर होते हैं इनको तीन तरीके से वर्गीकृत किया गया है: माइक्रो रिएक्टर, छोटे मॉड्यूलर रिएक्टर और परंपरागत परमाणु रिएक्टर। माइक्रो रिएक्टर क्या आता है? इसमें 10 मेगावाट से कम इलेक्ट्रिसिटी जो जनरेट करे, विद्युत उत्पादन क्षमता हो, उसे माइक्रो रिएक्टर कहेंगे। जिसकी विद्युत उत्पादन क्षमता 300 मेगावाट से कम हो या कि 300 मेगावाट तक हो, उसे छोटे मॉड्यूलर रिएक्टर कहेंगे। और जिसकी उत्पादन क्षमता, विद्युत उत्पादन क्षमता 700 मेगावाट से अधिक हो, वह परंपरागत परमाणु रिएक्टर कहलाते हैं। अब इनमें रिफ्यूलिंग की भी आवश्यकता होती है, तो माइक्रो रिएक्टर में बिना रिफ्यूलिंग के कई वर्षों तक माइक्रो रिएक्टर चल सकते हैं। वहीं छोटे मॉड्यूलर रिएक्टर क्या है, इनमें रिफ्यूलिंग की आवश्यकता तीन से सात वर्षों के अंतराल में पड़ती है। लेकिन जो परंपरागत परमाणु रिएक्टर हैं उनको लगभग हर साल या एक साल या दो साल के अंतर में रिफ्यूलिंग की आवश्यकता पड़ती है, इनमें फ्यूल अपडेट करना पड़ता है। अगला टॉपिक है हाइपरलूप। हाइपरलूप, ये हाइपरलूप न्यूज में इसलिए है क्योंकि आईआईटी मद्रास ने एक हाइपरलूप प्रौद्योगिकी के लिए एक उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की है, इसलिए हाइपरलूप न्यूज में है। हाइपरलूप है क्या? यह आप बहुत ज़्यादा इसमें कोई ऐसी खास टेक्नोलॉजी नहीं है। आप समझिए कि एक कैप्सूल के अंदर एक ट्रेन ये चलाने की कोशिश कर रहे हैं, यही एक हाइपरलूप है। अधिक उन्नत और व्यवहार मॉडल बनाने के लिए हाइपरलूप प्रौद्योगिकी में प्रयुक्त सिद्धांत को वैक्यूम ट्रेन के विचार पर विकसित किया गया है। इसकी विशेषताएं क्या हैं? इसमें चारों ओर से बंद चैम्बर को यूज किया जाएगा, पॉड के रूप में इसको यूज किया जा रहा है। कम दबाव वाली पॉड ट्यूब वायुगतिकीय खिंचाव घर्षण को कम करती है और संचालन के दौरान चुंबकीय उत्तोलन मैग्लेव के कारण प्रत्येक पॉड ट्रैक से थोड़ी ऊपर ऊंचाई पर स्थिर बना रहता है।
आईआईटी मद्रास द्वारा आविष्कार हाइपरलूप नामक एक टीम का गठन किया गया है। ये इससे कोई क्वेश्चन नहीं बनने वाला है। लिथियम आयन बैटरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे ज़रूर इसको तैयार करके जाइए, जितना हो सके इससे रिलेटेड क्वेश्चन करके जाइए। लिथियम आयन से क्वेश्चन आने की संभावना हमेशा बनी रहती है। न्यूज में इसलिए क्योंकि केंद्र सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों में बैटरियों के विस्फोट से संबंधित कई घटनाओं के लिए जांच के निर्देश दिए हैं। लिथियम आयन बैटरी क्या है? यह बैटरी रिचार्जेबल बैटरी प्रकारों का एक वर्ग है। इसमें लिथियम आयन सेल के रूप में चार घटक सम्मिलित होते हैं। कौन कौन से वो, वो चार घटक कौन कौन से होते हैं? एनोड होता है, कैथोड होता है और एक विभाजक होता है जिसे सेपरेटर कहते हैं, और इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। ये इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं इसमें एनोड, कैथोड, विभाजक और जलीय इलेक्ट्रोलाइट। एनोड ग्रेफाइट का बना होता है, कैथोड एक लिथियम कोबाल्ट डाइऑक्साइड होता है और विभाजक पॉलीप्रोपिलीन और पॉलीइथाइलिन का ये जो सेपरेटर होता है ये पॉलीप्रोपिलीन और पॉलीइथाइलिन का बना होता है और इलेक्ट्रोलाइट कार्बनिक विलायक और विलित लिथियम लवण होते हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये लिथियम आयन आयन बैटरी का एक फ्लो चार्ट डायग्राम है। ऐसी ही लगभग यही इसकी संरचना होती है। इसमें एक एनोड होता है, एक कैथोड होता है, अब और एक सेपरेटर होता है। सेपरेटर के अब इन दोनों के बीच में इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रोलाइट्स भरे भरे होते हैं। इसमें जब भी लिथियम आयन मूव करते हैं, एक मिनट, ये लिथियम आयन मूव करते हैं, लिथियम आयन के मूव करने से क्या होता है कि चार्ज, ये कैथोड पॉजिटिव एनोड माइनस होता है, कैथोड पॉजिटिव होता है। चार्ज एनोड से कैथोड की ओर इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन मूव करने लगते हैं। अब इसको हम एक सर्किट सर्किट के थ्रू मूव करवाते हैं और इसी सर्किट से इसी सर्किट से इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित उपकरण हम ऐड कर देते हैं, तो यही एनर्जी का सोर्स बनता है। लिथियम आयन के मूव करने से फ्री इलेक्ट्रॉन मुक्त होते हैं और ये ये जो डिस्चार्ज आप देख रहे हैं इसमें डिस्चार्ज मतलब कि इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है और इसके इलेक्ट्रिसिटी का हम यूज कर रहे हैं, यही इसकी सिंपल कार्यविधि है। लिथियम आयन बैटरी के लाभ क्या हैं? यह उच्च विशिष्ट चार्ज घनत्व प्रदान करती है। किसी निश्चित समय अवधि में बैटरी द्वारा आपूर्ति की जाने वाली चार्ज की मात्रा है।
उच्च उच्च विशिष्ट चार्ज घनत्व, ये क्या है? किसी निश्चित अवधि में बैटरी द्वारा आपूर्ति की जाने वाली चार्ज की मात्रा है। इससे उच्च वोल्टेज प्राप्त होता है, उच्च ऊर्जा घनत्व और स्वतः डिस्चार्ज की संभावना कम होती है लिथियम आयन बैटरी में। और इसके नुकसान क्या है? यह थर्मल रनवे या ताप वृद्धि, मतलब इलेक्ट्रोलाइट के पिघलने या परिचालन तापमान के उच्च होने के कारण इससे बैटरी वगैरह फटने का भी रिस्क रहता है। इसकी स्थिरता कम होती है और लिथियम की अनुपलब्धता, लिथियम लिमिटेड मात्रा में, सॉरी, लिथियम लिमिटेड मात्रा में प्रकृति में उपलब्ध है। लिथियम आयन बैटरी के लिए उठाए गए कुछ कदम भारत सरकार द्वारा। National mission on transformative mobility, घरेलू लिथियम आयन सेल विनिर्माण और विद्युत वाहनों के घटकों के विनिर्माण को प्रोत्साहित करने के लिए राष्ट्रीय मिशन की शुरुआत की गई। इसरो और B H E B H E L के मध्य एक समझौता किया गया और इसमें कम लागत वाली लिथियम आयन बैटरी को विकसित करने के लिए प्रौद्योगिकी हस्तांतरण हस्तांतरण किया गया। लिथियम ट्रा, लिथियम ट्रायंगल राष्ट्र, भारत ने लिथियम ट्रायंगल राष्ट्र, लिथियम ट्रायंगल राष्ट्र कौन कौन से हैं? अर्जेंटीना, बोलीविया और चिली। अर्जेंटीना, बोलीविया और चिली ये लिथियम ट्रायंगल राष्ट्र के नाम से जाने जाते हैं और इन पे भारत फोकस कर रहा है। लिथियम के बारे में कुछ जान लेते हैं। विश्व में लिथियम के भंडार सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं? सबसे ज़्यादा दक्षिण अमेरिका में पाए जाते हैं। विश्व में लिथियम के सबसे ज़्यादा भंडार दक्षिण अमेरिका में लगभग 48 परसेंट, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में 23 परसेंट, फिर उसके बाद उत्तरी अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका और यूरोप में 6 परसेंट, अफ्रीका में तीन परसेंट, यानी कि एशिया में यह ना के बराबर एशिया में पाया जाता है। इसको आप याद रखिएगा, अगर एग्जाम एग्जाम में ऐसा पूछता है, एशिया अगर ऑप्शन देता है तो एशिया में लिथियम आयन लगभग ना के बराबर पाया जाता है वैश्विक स्तर पर। ऐसा नहीं कि बिल्कुल भी नहीं पाया जाता, अभी भारत में भी कई जगह मिला है, जम्मू कश्मीर वगैरह में, लेकिन बहुत कम मात्रा में मिला है। वर्तमान में लिथियम का उत्पादन कठोर चट्टानों या लवणीय खानों से किया जाता है। दो तरीके से किया जाता है, एक ही कठोर चट्टानों से या फिर लवणीय खानों से किया जाता है। ऑस्ट्रेलिया लिथियम का विश्व का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता देश है। ऑस्ट्रेलिया विश्व में लिथियम का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता देश है। यह कठोर चट्टानी यह कठोर चट्टानी खानों से लिथियम का उत्पादन करता है, जबकि अर्जेंटीना, चिली और चीन द्वारा इसका उत्पादन लवणीय झीलों से किया जाता है। भारत में में अब तक खोजे गए लिथियम के पहले अवशेष कर्नाटक के मांड्या जिले की प्राचीन अग्नि चट्टानों में पाए जाए पाए गए हैं और जम्मू कश्मीर में भी हाल ही में कुछ भंडार खोजे गए हैं। वर्तमान में भारत अपनी सभी आवश्यकताओं के लिए लिथियम का आयात करता है। ये एमसीक्यू में भी था ऑप्शन। सभी आवश्यकताओं के लिए लिथियम का आयात करता है। चीन और हांगकांग इसके सबसे बड़े आपूर्तिकर्ता देश हैं।
अन्य संबंधित तथ्य क्या है? कार्बन युक्त पेट्रोल एवं डीजल पर निर्भरता कम करने के लिए अधिक से अधिक इलेक्ट्रिक वाहनों की ओर जा रहे हैं अधिक से अधिक देश। बैटरी विस्फोट की घटनाओं के कारण लोग चले गए, चलो ठीक है। ये मुख्य रूप से लिथियम आयन बैटरी के उपयोग पर आधारित होते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल, इसलिए लिथियम आयन बैटरी से आग लगने की कमियों को, समस्याओं की जांच करना आवश्यक होता है। कुछ प्रचलित बैटरियां हैं, उनके लाभ और हानि देख लेते हैं। लेड एसिड बैटरी, इसका लाभ क्या है? यह अन्य बैटरी तकनीकों की तुलना में कम लागत वाली और काफ़ी मजबूत तथा परिपक्व तकनीक पर आधारित है। लेकिन इसकी, इसका ड्रॉबैक क्या है? यह अत्यधिक वजनी होती है। लागत तो कम होती है लेकिन यह भारी बहुत होती है और आकार में बड़ी होती है, जिस कारण से यह रिचार्जेबल और ये रिचार्जेबल जीवन चक्र तुलना तुलनात्मक रूप से कम होता है, जिस कारण से इसका प्रैक्टिकली उपयोग नहीं हो पाता है। निकल कैडमियम बैटरी, इसमें क्या है, ये सभी आकारों में उपलब्ध तो होती हैं और आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर भी ले जाई जा सकती हैं, लेकिन कैडमियम इसमें जो उपस्थित होता है वह पर्यावरण के लिए हानिकारक होता है। निकल मेटल हाइड्राइड बैटरी, इनका उपयोग कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स वस्तुओं में व्यापक रूप से किया जाता है। यह कैडमियम से संबंधित पर्यावरणीय समस्याओं का समाधान प्रस्तुत करती हैं, लेकिन निकल काफ़ी महंगा हो जाता है। निकल जो मेटल है यह काफ़ी महंगा हो जाता है, इसलिए बैकअप प्रदान करने वाली बैटरियों में इसका उपयोग नहीं किया जाता है। इसका सेल्फ डिस्चार्ज रेट भी अधिक है, इसलिए यह थोड़ी महंगी टेक्नोलॉजी पड़ जाती है। लिथियम आयन अभी की डेट में सबसे सही यही है लिथियम आयन। इसका, इसमें कम स्पेस में ही अधिक मात्रा में ऊर्जा को स्टोर किया जा सकता है। यह वजन में हल्की और आकार में छोटी होती है, इसलिए सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है इसे। इसके ड्रॉबैक क्या है? लिथियम जैसे कच्चे माल पर निर्भरता, एक तो लिथियम कम है, ऊपर से इसका विनिर्माण संबंधी भी चुनौतियां हैं और कुछ प्रकार की बैटरी में ओवर चार्जिंग की समस्या भी होती है। सॉलिड स्टेट बैटरी में क्या है, इसमें अधिक मात्रा में ऊर्जा स्टोर किया जा सकता है और इसकी चार्ज या डिस्चार्ज चक्र की संख्या भी काफ़ी अधिक होती है। विषम परिस्थितियों में भी इनका लंबे समय तक उपयोग किया जा सकता है, लेकिन विनिर्माण और बुनियादी तकनीक के समक्ष के समक्ष इसमें चुनौतियाँ ज़्यादा हैं। नेक्स्ट बैटरी है मेटल एयर बैटरी। यह लिथियम आयन बैटरी की तुलना में इन बैटरियों में अधिक मात्रा में ऊर्जा को स्टोर किया जा सकता है। मेटल एयर बैटरी में लिथियम आयन से भी अधिक मात्रा में ऊर्जा स्टोर किया जा सकता है, लेकिन विद्युत द्वारा इन्हें पुनः चार्ज नहीं किया जा सकता, पुनः चार्ज रिचार्जेबल नहीं होती, लेकिन लिथियम आयन रिचार्जेबल होती है। लिथियम आयन बैटरी की तुलना में इनका चार्ज या डिस्चार्ज दर भी काफ़ी कम होता है, मतलब देरी से चार्ज होंगी और डिस्चार्ज जल्दी से हो जाएंगी, ऐसा है इनका मेटल एयर बैटरी का।
सोडियम आयन बैटरी, ये क्या है? यह माइनस सेवेंटी डिग्री सेल्सियस से लेकर सौ डिग्री सेल्सियस तक के तापमान पर काम करती है। यह लिथियम आयन बैटरी की तुलना में अधिक सुरक्षित व सस्ती होती है। ये उन देशों में उपयोग की जा सकती है जहाँ पे टेम्परेचर माइनस तीस तक पहुँच जाता है। इसमें लिथियम आयन बैटरी की तुलना में कम मात्रा में ऊर्जा को स्टोर किया जा सकता है, ये इसका ड्रॉबैक है। बैटरी एनर्जी स्टोरेज, ऊर्जा भंडारण, इसके तहत उत्पादित ऊर्जा को बाद में उपयोग करने के लिए स्टोर किया जाता है ताकि ऊर्जा की मांग और उत्पादन के बीच में जो अंतर है उसको आप उसकी आपूर्ति की जा सके। उपयोग के आधार पर बैटरी में ऊर्जा के स्टोरेज को तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला इलेक्ट्रॉनिक्स, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स वस्तुएं, पावर कट के दौरान बैकअप के रूप में और परिवहन क्षेत्र के रूप में। एक शब्दावली है ACC, advanced chemistry cell. ये क्या है? ये एक स्टोरेज सेल है। एडवांस्ड केमिस्ट्री सेल्स वस्तुतः ऊर्जा को स्टोर करने वाली उन्नत प्रौद्योगिकियों का, तो थोड़ा जूम जूम इन कर लेते हैं, उन्नत प्रौद्योगिकियों प्रौद्योगिकियों का एक नया संस्करण है। इसमें विद्युत ऊर्जा को या तो विद्युत रासायनिक या रासायनिक ऊर्जा के रूप में स्टोर किया जाता है और आवश्यकता पड़ने पर पुनः विद्युत ऊर्जा के रूप में इसका उपयोग कर लिया जाता है। यह तकनीक इलेक्ट्रिक वाहनों की ज़रूरतों को पूरा करेगी। यह तकनीक उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग, सोलर रूफटॉप और विद्युत ग्रिड के लिए भी उपयोगी है। एडवांस्ड केमिस्ट्री सेल ये याद रखिएगा। बीआईएस भारतीय मानक ब्यूरो और इलेक्ट्रिक वाहन की बैट इलेक्ट्रिक वाहन की बैटरियों के लिए प्रदर्शन संबंधी मानक निर्धारित किए गए हैं बीआईएस द्वारा। ये मानक शायद ही पूछेगा। भारतीय उद्योग मंत्रालय ने सब्सिडी प्राप्त करने वाले इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए नए सुरक्षा परीक्षण अनिवार्य कर दिए हैं, क्योंकि अभी इसमें बहुत ज़्यादा ब्लास्ट वगैरह हो रहे थे, ओला स्कूटर वगैरह में आप देखे होंगे। तो ये उसके कुछ मंत्रालय ने सुरक्षा परीक्षणों की एक सूची जारी की है और इन इनके लिए सुरक्षा परीक्षण करना ये अनिवार्य होगा। निम्नलिखित इलेक्ट्रिक व्हीकल प्रोत्साहन योजनाओं के तहत सब्सिडी प्रदान की जाती है। ये उत्पादन के लिए पीएलआई योजना हो गया, एडवांस केमिस्ट्री सेल के लिए पीएलआई योजना हो गया, इलेक्ट्रिक वाहनों के तीव्र अंगीकरण और विनिर्माण के लिए योजना हो गया, ये सभी चीज़ें हैं। परीक्षण तीन स्तरों पर किए जाएंगे, बैटरी पैक, बैटरी प्रबंधन प्रणाली और सेल स्तर पर। परीक्षणों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त है। हो गया, इसके इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनने वाला है नहीं। अगला टॉपिक है फ्लेक्स फ्यूल, ये भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इसमें क्या इम्पोर्टेंट है, ये न्यूज में इसलिए क्योंकि राजमार्ग मंत्रालय ने fuel flexi fuel strong hybrid electric electric vehicle, flexi fuel strong hybrid electric vehicle पर अपनी तरह का पहला पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया है।
और वैकल्पिक ईंधन से इसकी एक तुलना करते हैं कि जैसे ईंधन के प्रकार और उनका महत्व और उनके सामने आने वाली चुनौतियाँ। जैसे अभी हमने सेल के रूप में सेल का महत्व, सेल का लाभ और उसकी हानि देखे हैं, वैसे अब ईंधन का देखेंगे। जैसे एथेनॉल, एथेनॉल ईंधन का महत्व क्या है? यह नवीकरणीय घरेलू रूप से उत्पादित परिवहन ईंधन है। इसको घरेलू रूप से भी उत्पादित किया जा सकता है, इससे आयात बिल में भी कमी आएगी। गैसोलीन की तुलना में इसकी ऑक्टेन संख्या उच्च होती है। ऑक्टेन संख्या क्या होती है? यह किसी भी ईंधन का एक गुणवत्ता बताती है। जैसे किसी भी गैसोलीन की गैसोलीन की जितनी ऑक्टेन संख्या जितनी हाई होगी उसकी गुणवत्ता उतनी ही अच्छी मानी जाएगी। ऑक्टेन संख्या अच्छा हाई होने का मतलब है कि गैसोलीन अच्छी क्वालिटी का है। इससे अधिक शक्ति और बेहतर प्रदर्शन सुनिश्चित होता है। गैसोलीन की तुलना में इसकी ऑक्टेन संख्या उच्च होती है, इससे अधिक शक्ति और बेहतर प्रदर्शन उचित होता है, सुनिश्चित होता है। एथेनॉल उत्पादन से ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार भी पैदा होता है। क्योंकि एथेनॉल कहाँ से निकलता है? गन्ना वगैरह से निकलता है। गन्ना कृषि संबंधित है। ग्रामीण क्षेत्रों में मुख्य रूप से कृषि ही व्यवसाय होता है, इससे रोजगार में भी वृद्धि होगी। चुनौतियाँ क्या हैं? एथेनॉल की कम उपलब्धता है। एथेनॉल गन्ने से उत्पादन होता है और इतना ज़्यादा नहीं निकलता। गन्ना के वेस्ट से एथेनॉल बनता है, लेकिन इतना ज़्यादा मात्रा में नहीं निकलता है कि उसका व्यावसायिक तौर पर व्यापक रूप से उपयोग किया जा सके। एथेनॉल के कारण वाहन के इंजन में क्षय और नुकसान हो सकता है। एथेनॉल ब्लेंडिंग जो करते हैं उससे इंजन में भी नुकसान हो सकता है, नॉकिंग वगैरह की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। एथेनॉल से एथेनॉल भी गैसोलीन जितना किफ़ायती नहीं है, गैसोलीन जितना किफ़ायती नहीं है क्योंकि यह गैसोलीन के बराबर ईंधन दक्षता प्रदान नहीं करता है। फ्लेक्स ईंधन, ये क्या, ये इसका महत्व क्या है? इसकी प्रति लीटर मूल्य गैसोलीन की तुलना में सस्ता होता, सस्ता होता है। फ्लेक्स ईंधन गैसोलीटर के तुलना में तो सस्ता होता है और ये उपभोक्ताओं के लिए आर्थिक रूप से बेहतर है, लेकिन ये बैटरी से चलने वाले इलेक्ट्रिक व्हीकल को कम्पीट नहीं कर पाता है या हाइड्रोजन ईंधन सेल से चलने वाले वाहनों को कम्पीट नहीं कर पाता है। क्यों? क्योंकि इस फ्लेक्स ईंधन से पर्यावरण को बराबर नुकसान होता है, लेकिन इलेक्ट्रिक व्हीकल से उसकी तुलना में पर्यावरण संबंधी नुकसान कम होता है। हाइड्रोजन ईंधन का महत्व क्या है? इसका उत्पादन अलग अलग घरेलू संसाधनों से किया जा सकता है और लगभग शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्पन्न होती है। हाइड्रोजन ईंधन को जब हाइड्रोजन को ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं तब लगभग शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्पन्न होती है। लेकिन इसमें चुनौती यह है कि इसका भंडारण करना मुश्किल होता है क्योंकि इसकी वॉल्यूमेट्रिक एनर्जी डेंसिटी कम होती है। जैसे मान लेते हैं कि एक सेंट एक घन सेंटीमीटर में जितने हाइड्रोजन के एटम हैं उन पे गैसोलीन की तुलना में जितने हाइड्रोजन के एटम आ सकते हैं उसकी एनर्जी डेंसिटी, एनर्जी वैल्यू कम होती है। यही है वॉल्यूमेट्रिक एनर्जी डेंसिटी। और इसकी उत्पादन लागत भी अधिक होती है। जब अगर हम हाइड्रोजन को ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं तो इसकी लागत बढ़ जाती है। बायोडीजल।
बायोडीजल को जब हम ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं तब यह डीजल के लिए नवीकरणीय विकल्प की डीजल का एक नवीकरणीय विकल्प प्रदान करता है। लीन बर्निंग ईंधन की चिकनाई को बेहतर करता है और ईंधन की सीनेट संख्या को बढ़ाता है। डीजल डीजल से अधिक सुरक्षित है यह क्योंकि यह कम ज्वलनशील होता है। लेकिन इसकी चुनौती यह है कि उच्च श्यानता यानी कि विस्कोसिटी इसकी हाई होती है इस और ऊर्जा की मात्रा कम होती है, नाइट्रस ऑक्साइड इससे ज़्यादा निकलता है और इंजन की निम्न गति और शक्ति, इंजन में भी उतनी ज़्यादा पावर नहीं मिलती है बायोडीजल से। और इलेक्ट्रिसिटी को जब हम ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं डायरेक्ट, तब इससे फ्यूल इकोनॉमी में सुधार आता है, ईंधन के रूप में लागत में कमी आती है और उत्सर्जन में भी कमी आती है। लेकिन गैस स्टेशनों की तरह यह सार्वजनिक चार्जिंग स्टेशन की उपलब्धता हर जगह नहीं है। चार्जिंग स्टेशन की प्रॉब्लम है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी को ईंधन के रूप में उपयोग करने पर। और वाहनों में उन्नत बैटरी से को अधिक समय तक चलाने के लिए डिज़ाइन किया जाता है, लेकिन अंततः कभी न कभी तो ये बैटरी भी ख़राब होगी और इसके डिस्पोजल की समस्या उत्पन्न होगी। प्राकृतिक गैस, इसको जब हम ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं तब यह बेहतर बेहतर वितरण नेटवर्क और अपेक्षाकृत कम लागत या उत्सर्जन संबंधी लाभ उत्पादन लाभ प्रदान करता है। लेकिन यह वाहनों की ड्राइविंग रेंज आमतौर पर गैसोलीन और डीजल से कम होती है, ये इसका ड्रॉबैक हो जाता है। फ्लेक्सी फ्यूल सेल्स के व्हीकल के बारे में देख लेते हैं कि यह पारंपरिक वाहनों की तरह फ्लेक्स फ्यूल से चलने वाले वाहनों में आंतरिक दहन इंजन होता है। हालांकि इनमें सामान्य पेट्रोल के बजाय पेट्रोल के साथ एथेनॉल या मेथेनॉल का मिश्रण वाला ईंधन चलाया जा सकता है। इसमें एथेनॉल का 20 से 85 परसेंट तक मिश्रण कर सकते हैं। जो फ्लेक्स फ्यूल इंजन होंगे, फ्लेक्स फ्यूल को सपोर्ट करने वाले जो इंजन होंगे, उन उन पे जो ईंधन यूज करेंगे उसमें हम 20 से 85 परसेंट तक एथेनॉल का ब्लेंडिंग कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक हाइब्रिड वाहनों के विपरीत गैसोलीन से चलने वाले वाहनों में किसी भारी किसी भारी पुर्जे को लगाने की आवश्यकता नहीं होती। जैसे इलेक्ट्रिक वाहनों इलेक्ट्रिक हाइब्रिड जो वाहन होते हैं उसमें एक साइड इलेक्ट्रिसिटी सिस्टम लगाना पड़ेगा, एक साइड डीजल इंजन या पेट्रोल इंजन लगाना पड़ेगा, तो ये इसका वेट भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन जो गैसोलीन से चलने वाले यानी कि जो डीजल पेट्रोल से चलने वाले वाहन हैं उनमें बहुत ज़्यादा चेंजेस की आवश्यकता नहीं होती, सिर्फ इंजन में आंतरिक रूप से थोड़ा बहुत चेंजेस कर देते हैं तो वह फ्लेक्सी फ्यूल को सपोर्ट करने लगता है। यद्यपि मौजूदा वाहनों को एथेनॉल के उच्च मिश्रण वाले ईंधन से चलाने के लिए अपग्रेड तो किया जा सकता है, लेकिन यह काफ़ी महंगा पड़ेगा। फ्लेक्सी फ्यूल व्हीकल के बारे में ये एक इलेक्ट्रिक मतलब इसमें क्या होता है कि एक फ्लेक्सी फ्यूल इंजन और एक इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन होता है। वही बात जो पहले आपको बताएं कि एक साइड इलेक्ट्रिक इंजन मतलब इलेक्ट्रिक सपोर्टिव इंजन होता है और एक साइड डीजल इंजन वाला होता है, डीजल मैकेनिज्म होता है। इन दोनों को एक साथ एक ही गाड़ी में यूज करते हैं। इस व्यवस्था में अधिक मात्रा में एथेनॉल मिश्रण वाले ईंधन का उपयोग और बेहतर ईंधन दक्षता दोनों प्राप्त होते हैं। इसका कारण है कि आंतरिक दहन इंजन के बंद होने के बावजूद भी इलेक्ट्रिक व्हीकल मोड पर लंबे समय तक चलाया जा सकता है।
फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल का महत्व क्या है कि यह कम प्रदूषणकारी है, इथेनॉल सम्मिश्रण में प्रयुक्त चीनी के डाइवर्जन पर रोक हो सकती है, फ्लेक्स फ्यूल वाहन के दहन चैम्बर में किसी भी अनुपात के मिश्रण ईंधन का दहन हो सकता है, आयात बिल में भी कमी होगी। इससे चुनौती क्या है? पर्याप्त बुनियादी ढांचे की कमी, ये तो सभी जगह चुनौती है। एथेनॉल से संबंधित मुद्दे, भारत में अधिकांश एथेनॉल का उत्पादन गन्ने से होता है और इसका माइलेज भी कम होता है। अगला टॉपिक है fuel cell, hydrogen fuel cell. यह न्यूज में इसलिए क्योंकि भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित hydrogen fuel cell bus launch की गई है। यह KPIT लिमिटेड द्वारा और CSIR भारत वैज्ञानिक और औद्योगिक संस्थान औद्योगिक अनुसंधान परिषद द्वारा बनाई गई है। KP को मुख्य रूप से आप इसको मान सकते हैं KPIT द्वारा बनाई गई है, KPIT लिमिटेड द्वारा बनाया गया है हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस। अब इसके बारे में देख लेते हैं। यह रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करेगा। फ्यूल सेल को समय समय पर बैटरी की तरह चार्ज करने की आवश्यकता नहीं होती। जो हाइड्रोजन फ्यूल सेल बैटरी होती है उसको सामान्य बैटरी की तरह चार्ज करने की आवश्यकता नहीं होती है। ये सेल हाइड्रोजन स्रोत और ऑक्सीजन स्रोत से आपूर्ति रहने तक निरंतर विद्युत का उत्पादन जारी रखते हैं। CSR के बारे में आप सभी जानते ही हैं। इसके बारे में इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। वैज्ञानिक और अनुसंधान औद्योगिक अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। फ्यूल सेल का उपयोग परिवहन क्षेत्र में पोर्टेबल यानी कि आप लैपटॉप वगैरह में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। स्टेशनरी में, स्टेशनरी क्या होता है, औद्योगिक वाणिज्यिक या आवासीय भवनों में भी फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी का उपयोग कर सकते हैं। इसके लाभ क्या हैं? हाइड्रोजन की उच्च दक्षता और उच्च ऊर्जा घनत्व के कारण परिचालन लागत कम हो जाती है। इसके संचालन में अधिक शोर नहीं होता। बैटरियों की तुलना में यह अधिक समय तक ऊर्जा प्रदान करती है। इसकी चुनौती क्या है? इसके उत्पादन, परिवहन, ज्वलनशीलता और भंडारण के लिए अवसंरचना की कमी है। उच्च लागत वाली प्रौद्योगिकी है और सेल प्रणाली के आकार व वायु, ऊष्मा व जल प्रबंधन आदि जैसी तकनीकी चुनौतियाँ विद्यमान हैं। अब इसको देख लेते हैं कि ये काम कैसे करता है, फ्यूल सेल कैसे काम करता है। इसमें हाइड्रोजन परमाणु एनोड में प्रवेश करते हैं। ये आपके सामने एक टिपिकल फ्यूल सेल का डायग्राम बना हुआ है। इसमें एक एनोड होगा, एक कैथोड होता है और एक एक मेम्ब्रेन, एक झिल्ली होती है इसके बीच में। तो इसमें हाइड्रोजन परमाणु एनोड में प्रवेश करते हैं। हाइड्रोजन परमाणु जब एनोड में प्रवेश, लेकिन ये एनोड में प्रवेश कहाँ से करेंगे? ये एक सर्किट के द्वारा प्रवेश करेंगे। हाइड्रोजन परमाणु एनोड में प्रवेश करते हैं लेकिन एक सर्किट के द्वारा प्रवेश करते हैं। परमाणुओं से उनके इलेक्ट्रॉन अलग हो जाते हैं, परमाणु से उनके इलेक्ट्रॉन अलग हो जाते हैं। धन आवेशित प्रोटॉन झिल्ली से होकर कैथोड तक पहुंचते हैं। ये मेम्ब्रेन होती है बीच में, इससे होकर धन आवेशित जो भी प्रोटॉन होंगे वो कैथोड की ओर गति करने लगते हैं।
एक मिनट, धन आवेशित प्रोटॉन कैथोड की ओर कैथोड की ओर गति करने लगते हैं और ऋण आवेशित इलेक्ट्रॉन एक सर्किट के माध्यम से गुजरते हैं जिससे बिजली उत्पन्न होती है। ये ऋण आवेशित जो भी इलेक्ट्रॉन होंगे वह सर्किट के माध्यम से गति करने लगते हैं और इससे बिजली उत्पन्न होती है और इसी में इलेक्ट्रिसिटी सिस्टम लगा रहेगा, यहीं से लाइट जनरेट होती है। सर्किट से गुजरने के बाद इलेक्ट्रॉन फ्यूल सेल के उप उत्पाद के रूप में जल और ऊष्मा उत्पन्न करने के लिए प्रोटॉन के साथ युग्म बनाते हैं। जल और ऊष्मा उत्पन्न करने के लिए प्रोटॉन के साथ एक युग्म बनाते हैं और इसी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। यही एक नॉर्मल सा फ्यूल सेल का कार्य प्रणाली है। सरकार द्वारा इस क्षेत्र में उठाए गए कदम 2022 तक ई टेन और ई टेन का मतलब है कि एथेनॉल का 10 परसेंट और 2025 तक ई ट्वेंटी मतलब इथेनॉल का 20 परसेंट मिश्रण को हासिल करना है। और बी एस फोर से सीधे सिक्स में चले गए हैं, ये तो आपको पता ही है। फ्लेक्स फ्यूल इंजन के ऑटो घटकों और ऑटोमोबाइल के लिए उत्पादन से संबंधित प्रोत्साहन योजना को आरंभ किया गया है। कुछ और संबंधित सुर्खियां क्या हैं कि रोल्स रॉयस कंपनी ने हाइड्रोजन चालित जेट इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। हाइड्रोजन चालित इंजन के बारे में देख लेते हैं। हाइड्रोजन आधारित एक आंतरिक दहन इंजन पारंपरिक आंतरिक दहन इंजन के समान सिद्धांतों पर ही कार्य करता है, बस फ्यूल चेंज हो जाता है, पेट्रोलियम के स्थान पर हाइड्रोजन का यूज किया जाता है। हाइड्रोजन ईंधन के दहन से इंजन को चलने के लिए आवश्यक ऊर्जा उत्पन्न होती है और hydrogen IC IC engine hydrogen fuel cell के समान नहीं होते हैं। हाइड्रोजन फ्यूल सेल ये एक तरीके की बैटरी होती है, लेकिन हाइड्रोजन आईसी इंजन ये पारंपरिक इंजन जैसे ही काम करते हैं। हाइड्रोजन फ्यूल सेल का उपयोग कुछ इलेक्ट्रिक वाहनों में किया जाता है। हाइड्रोजन फ्यूल सेल में हाइड्रोजन विद्युत के निर्माण के लिए सेल्स को शक्ति प्रदान करता है। यह विद्युत वाहन के इंजन को संचालित करने में सहायक होती है। इससे संबंधित कुछ अन्य महत्वपूर्ण न्यूज हैं, इनको देख लेते हैं। रोशनी, यह एक लालटेन है, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसको पूछा जा सकता है कि रोशनी क्या है। यह भारत की पहली खारे पानी से रोशन होने वाली एक लालटेन है। इस लालटेन में एलईडी बल्ब को बिजली देने के लिए समुद्र के पानी का उपयोग किया जा सकता है। सिर्फ समुद्र के पानी नहीं, कोई भी पानी में आप नमक घोल के इस लालटेन को जला सकते हैं। इसका विकास किसने किया है? रा-, राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान चेन्नई ने। राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान चेन्नई ने रोशनी नामक लालटेन का आविष्कार किया है। मिशन इनोवेशन।
इसका तो लगता तो नहीं क्वेश्चन आएगा, लेकिन देख लेते हैं इसको एक बार। सार्वजनिक निजी संघ, सार्वजनिक निजी गठबंधनों के माध्यम से स्वच्छ ऊर्जा समाधानों में तेजी लाने के लिए मिशन इनोवेशन के तहत इंटीग्रेटेड बायो रिफाइनरी मिशन की शुरुआत की गई है। मिशन इनोवेशन एक वैश्विक पहल है और इस, इस इसका लक्ष्य क्या है कि दशक में स्वच्छ ऊर्जा को किफ़ायती, आकर्षक और सुलभ बनाने के लिए अनुसंधान करना। इस पहल में 22 देश और यूरोपीय संघ शामिल हैं। भारत इसका संस्थापक सदस्य है। इंटीग्रेटेड बायो रिफाइनरी मिशन क्या है? इस मिशन का लक्ष्य 2030 तक जीवाश्म आधारित 10 परसेंट ईंधन, रसायन और पदार्थों को जैव आधारित विकल्पों से बदलना है। जीवाश्म आधारित 10 परसेंट ईंधन, रसायन और पदार्थों को जैव आधारित विकल्पों से बदलना है ये 2030 तक। यह मिशन इनोवेशन द्वारा शुरू किया गया छठा मिशन है। पांच अन्य मिशन है। कौन कौन से मिशन है? स्वच्छ hydrogen mission, green power future, शून्य उत्सर्जन, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूवल और कार्बन ट्रांजिशन। अगला है इलेक्ट्रिक मोबिलिटी पर यूके यूके और नीति आयोग की सहयोगी पहल। कॉप सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स के अध्यक्ष और नीति आयोग ने भारत में बैटरी चलित वाहनों के लिए पहलों का शुभारंभ किया है। ये पहलें कौन कौन सी हैं? E Amrit, E Amrit accelerated accelerated e mobility revolution for India's transportation. ये ई अमृत पूछा जा सकता है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इसको आप फाइव स्टार दे सकते हैं। E Amrit accelerated e mobility revolution for India's transportation, यह पहल देश में बैटरी चलित वाहनों के बारे में जागरूकता के लिए जागरूकता बढ़ाने के लिए शुरू की गई है। Advanced chemistry cell A C C battery reuse पर रिपोर्ट, यह पहल यूनाइटेड किंगडम के green growth fund technical corporation facility द्वारा समर्थित है। इसी में हम अगली यूनिट भी मिसलेनियस टॉपिक भी डिस्कस कर लेते हैं। इसमें पहला टॉपिक है CERN, European European organisation for nuclear research. ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि लार्ज हाइड्रॉन कोलाइडर को फिर से चालू कर दिया गया है, कोविड में इसको बंद कर दिया गया था। यूरोपीय परमाणु अनुसंधान संगठन के बारे में देख लेते हैं। इसको 1954 में स्थापित किया गया था। इस सर्न के शोधकर्ता ब्रह्मांड की मौलिक संरचना की जांच कर रहे हैं और पदार्थ के मूल घटकों, मौलिक कण का अध्ययन कर रहे हैं। सर्न के में तेईस सदस्य देश शामिल हैं। सर्न में तेईस सदस्य देश शामिल हैं। भारत इसका एसोसिएट मेंबर है, सहयोगी सदस्य है। और इसका मिशन क्या है कि मौलिक भौतिकी में अनुसंधान करना। प्रमुख उपलब्धियां क्या हैं? इसने Higgs boson, W boson, Z boson, large hydrogen collider व वर्ल्ड वाइड वेब आदि जैसे चीज़ों की आदि जैसी चीज़ों के बारे में विश्व को अवगत कराया है। लार्ज हाइड्रोजन को हाइड्रॉन कोलाइडर क्या है? यह दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली कण त्वरक है। पार्टिकल एक्सेलरेटर कण को गति प्रदान करने वाला, त्वरण प्रदान करने वाला सबसे बड़ा एक मशीन है large hydrogen, large hadron collider. इसे वर्ष 2008 में काम करना शुरू किया था। इसकी कार्यप्रणाली क्या है? त्वरण प्रदान करना। यह अतिचालक चुंबक की 27 किलोमीटर की एक वलयाकार संरचना है। इसमें कई त्वरक संरचनाएं मौजूद हैं जो इन संरचना के वलयाकार मार्ग में कणों की ऊर्जा को बढ़ाते हैं। इस तरीके से इसको त्वरण प्रदान किया जाता है। 27 किलोमीटर की एक वलयाकार संरचना है, 27 किलोमीटर की ऐसे वलयाकार संरचना है और इसमें टकराव करवाया जाता है, इन कणों का टकराव करवाया जाता है। कैसे? त्वर-, त्वरक के अंदर उच्च ऊर्जा वाले दो कण प्रकाश पुंज, दो कण पुंज लगभग प्रकाश की गति से एक दूसरे से टकराते हैं और इससे नया पार्टिकल बनता है। और उनका डिटेक्शन कैसे करते हैं? चार पार्टिकल डिटेक्टर कण पुंजों के, के टकराव से निर्मित मलबे में समाहित जानकारी को रिकॉर्ड करते हैं। इस संरचना में चार पार्टिकल डिटेक्टर मौजूद हैं। ये पार्टिकल डिटेक्टर हैं, सी एम एस हो गया और एटलस हो गया, एलाइस हो गया, एल एच सी बी हो गया। एल एच सी बी एक प्रोजेक्ट था लार्ज हाइड्रोजन कोलाइडर ब्यूटी। इससे संबंधित सुर्खियां क्या है? पेंटाक्वार्क और tetraquark. Large hydrogen collider beauty प्रयोग ने यूरोपियन ऑर्गेनाइजेशन सर्न में तीन नए कणों को खोजा है। एक नए प्रकार का पेंटाक्वार्क और पहली बार खोजे गए युग्म टेट्राक्वार्क नए हाइड्रॉन की सूची में शामिल तीन कण हैं। ये भौतिकविदों को बेहतर ढंग से यह समझने में मदद करेंगे कि क्वार्क मिश्रित कणों में एक साथ कैसे आबद्ध होते हैं। क्वार्क मूल कण होते हैं। ये सामान्यतः दो और तीन समूहों में समायोजित होकर हाइड्रॉन का निर्माण करते हैं। क्वार्क हाइड्रॉन का निर्माण करते हैं, जैसे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिलकर परमाणु नाभिक का निर्माण करते हैं। चार क्वार्क और पांच क्वार्क कणों को भी कणों में भी ये संयोजित हो जाते हैं। इन्हें टेट्रा क्वार्क और पेंटा क्वार्क कहा जाता है। लेकिन ये याद रखिएगा, लार्ज हाइड्रोजन कोलाइडर के द्वारा हिग्स बोसान का हिग्स बोसान कण के बारे में बताया गया था। जेसी बोस, जगदीश चंद्र बोस का एक सौ चौंसठवीं जयंती इनकी मनाई गई थी। इनका ये अठारह सौ अंठावन से उन्नीस सौ सैंतीस तक थे जेसी बोस, आचार्य जगदीश चंद्र बोस। वह एक भारतीय भौतिक विज्ञानी और प्लांट फिजियोलॉजिस्ट थे, पादप क्रिया विज्ञानी थे। राष्ट्रवादी आदर्शों से प्रेरित होकर उन्होंने 1917 में बोस संस्थान की स्थापना की। बोस संस्थान की स्थापना किसने की? जेसी बोस ने। याद रखिएगा 1917 में की। इसमें हो सकता है कि एस सी बोस, सुभाष चंद्र बोस का भी नाम दे दे, सुभाष चंद्र बोस ने स्थापना की थी, नहीं, जेसी बोस ने राष्ट्रवादी आदर्शों से प्रेरित होकर बोस संस्थान की स्थापना की थी। यह अंतर विषयक अध्ययन के प्रति समर्पित एशिया का पहला आधुनिक अनुसंधान केंद्र था।
यह सहायता अनुदान प्राप्त करने वाला विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग का एक स्वायत्त संस्थान बन गया। 1904 में अमेरिकी पेटेंट से सम्मानित होने वाले पहले एशियाई थे और 1920 में श्रीनिवासन रामानुजम के साथ में ये रॉयल सोसाइटी के फेलो बनने वाले प्रथम एशियाई भी थे। उन्नीस सौ सत्ताईस में भारतीय विज्ञान कांग्रेस के चौदहवें अधिवेशन के अध्यक्ष के रूप में भी इनको नियुक्त किया गया था और इन्होंने केस्कोग्राफ की रचना की, केस्कोग्राफ नामक एक यंत्र का आविष्कार किया था। बोस ने केस्कोग्राफ यंत्र का आविष्कार किया। बोस ने इसका प्रयोग बाह्य उत्प्रेरकों के अधीन पौधों के सूक्ष्म विकास को प्रदर्शित करने तथा उनकी वृद्धि को मापने हेतु किया था। ये याद रखिएगा, केस्कोग्राफ जेसी जेसी बोस ने किया और किस लिए किया? पौधों के विकास को मापने के लिए। यह यंत्र पौधों में एक इंच के एक बटे एक लाखवें जितनी छोटी वृद्धि का पता लगा सकता है। अब इसमें एक क्या आप जानते हैं, ये भी एक छोटा सा बॉक्स दिया, इसको देख लीजिए। जेसी बोस को बंगाली साहित्य का पहला साइंस फिक्शन लेखक माना जाता है। इन्होंने निरुद्धेशेर कहानी, निरुद्धेशेर कहानी the story of the missing one, ये याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। The story of the missing one nine eighteen ninety six नामक कृतियों की भी रचना की, जिन्हें बंगाली साइंस फिक्शन की पहली कृतियों में से एक माना जाता है। इन्होंने पोलातोक तूफान प्रकाशित किया था। इस लघु कथा में जेसी बोस ने पश्चिमी ज्ञान को चुनौती देने के लिए जादुई यथार्थवाद नामक साहित्य का उपयोग किया था। इनका योगदान क्या है? भौतिक के क्षेत्र में वह मिलीमीटर वेव्स और माइक्रोवेव्स उपकरणों के क्षेत्र में अभूतपूर्व शोध करने वाले प्रथम व्यक्ति थे। मिलीमीटर वेव्स 10 मिलीमीटर और 1 मिलीमीटर के बीच तरंग दैर्ध्य वाले स्पेक्ट्रम का एक विशेष बैंड होता है। वर्तमान में मिलीमीटर वेव का उपयोग मोबाइल और वायरलेस नेटवर्क पर विभिन्न प्रकार की सेवाओं के लिए किया जाता है, क्योंकि यह डेटा ट्रांसफ़र की ऊंची दरों में ऊंची दरों को सक्षम बनाता है। और इसमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट कुछ है नहीं। बोस को कोहेरर का उपयोग कर गुगली गुगलिल्मो मार्कोनी ने एक क्रियाशील दो तरफा रेडियो बनाया था और इसीलिए इनको रेडियो विज्ञान के जनक की उपाधि भी दी गई थी, क्योंकि रेडियो प्रौद्योगिकी के पीछे विज्ञान को पहली बार बोस ने समझ बोस द्वारा समझाया गया था, इसीलिए इन्हें रेडियो विज्ञान के जनक के रूप में भी जाना जाता है। जीव विज्ञान में इनका क्या योगदान है? इन्होंने पौधों पर मौसम, रासायनिक अवरोधों और तापमान के प्रभाव पर शोध किया। गौरतलब है कि रासायनिक अवरोधक वे पदार्थ होते हैं जो रासायनिक अभिक्रियाओं की गति को धीमा करते हैं, वो रासायनिक अवरोधक होते हैं। पौधों की स्पंदन दर को मापने के लिए कोस्कोग्राफ का उपयोग किया गया था। यह साबित कर दिया कि पौधों में जीवन और एक संवेदनशील तंत्रिका तंत्र मौजूद होता है। पौधों की वृद्धि पर विद्युत चुम्बकीय विकिरण के प्रभाव का मापन बायोफिजिक्स और साइबरनेटिक्स नेटिक्स का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र बनता जा रहा है।
उन्होंने दिखाया कि कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स क्या होता है, संवहनी पादपों में जड़ या तने की बाहरी परत को कॉर्टेक्स बोलते हैं। तो कॉर्टेक्स की सबसे भीतरी परत की जीवित कोशिकाएं स्पंदनात्मक गति की स्थिति में थी। उन्होंने ऐसा किसके द्वारा दिखाया, एक कोस्कोग्राफ नामक जो यंत्र बनाया था उसके द्वारा उन, उन्होंने ये बताया। स्पंदन का कारण कोशिका से कोशिका में ऊपर की दिशा में जल का संचरण होता है। उनमें स्पंदन, पौधों में स्पंदन का कारण क्या है कि जल का ऊपरी दिशा में संचरण, केशिकत्व, इसको बोलते हैं केशिकत्व प्रभाव। इनसे जुड़ी दो प्रमुख कृतियों में से response in the living and non living और the nervous mechanism of plants शामिल हैं। इनसे जुड़ी दो कृतियां हैं, response in the living and non living और the nervous mechanism of plants. अगला टॉपिक है द मिस्ट्री पार्टिकल फाइंडिंग, रहस्यमयी कण की खोज। वैज्ञानिकों ने मौलिक डब्ल्यू बोसान कण की खोज की थी। ये इतने सारे कण होते हैं, डब्ल्यू बोसान हो गया, Z boson, gluon, photon, tau, top, down, बहुत सारे ये कण होते हैं। तो इनसे संबंधित तथ्य क्या है, इनका द्रव्यमान स्टैंडर्ड मॉडल के सिद्धांत के अनुसार जितना होना चाहिए उससे काफ़ी अधिक है। हाल की खोज संकेत देते हैं कि हमारे ब्रह्मांड में एक नया मौलिक घटक हो सकता है। अब इन्होंने एक नए मूल कण की खोज कर ली है, मतलब ऐसी संभावना ऐसी संभावना देखी जा रही है जब से डब्ल्यू बोसान की खोज की गई है। स्टैंडर्ड मॉडल क्या है, यह प्रारंभिक या मौलिक कणों और उनके मध्य पारस्परिक क्रियाओं का वर्णन करने वाले गणितीय सूत्रों एवं मापों का एक समूह होता है। इसमें निम्नलिखित शामिल होते हैं, क्वार्क और लेप्टॉन के रूप में बारह मौलिक कण होते हैं तथा पदार्थ के व्यवहार को नियंत्रित करने वाले तीन बल होते हैं। तीन बल कौन कौन से होते हैं, विद्युत चुंबकीय बल, मजबूत परमाणु बल और कमजोर परमाणु बल। लेकिन इसमें ग्रेविटी को, गुरुत्वाकर्षण बल को स्टैंडर्ड मॉडल में शामिल नहीं किया गया है। यह मॉडल 1970 के दशक के शुरुआत में विकसित किया गया था। इसे अब भी कण भौतिकी के आधार को स्पष्ट करने वाला सबसे सटीक सिद्धांत माना जाता है। इसने ऐसे कण के अस्तित्व की भविष्यवाणी भी की है जिसे अभी तक नहीं खोजा गया है, वो है हिग्स बोसान। हिग्स बोसान को अभी तक खोजा नहीं गया है, इसके बारे में सिर्फ जानकारी दी गई है। Large hydrogen collider, hadron collider द्वारा भी जानकारी दी गई कि ऐसा कण हो सकता है, लेकिन अभी इसको खोजा नहीं गया हिग्स बोसान। यह मॉडल अभी अधूरा है, व्याख्या किस किस की नहीं कर सकता है। स्टैंड, ये जो स्टैंडर्ड मॉडल है, स्टैंडर्ड मॉडल है अभी अधूरा है। ये भी एग्जाम में पूछता है कि स्टैंडर्ड मॉडल किस किस चीज़ की व्याख्या कर सकता है, ये ध्यान में रखिएगा। किस, तो हमको ये पता है कि किसकी व्याख्या नहीं कर सकता है, नहीं कर पाया अभी तक। ये सामान्य सापेक्षता के अंतर्गत गुरुत्वाकर्षण का विवरण, इसकी व्याख्या नहीं कर पाया। ब्रह्मांड का विस्तार तेजी से क्यों हो रहा है, इसका भी व्याख्या नहीं कर पाया है। और एंटी मैटर की तुलना में मैटर अधिक क्यों है, अभी तक इन तीनों सवालों का जवाब नहीं दे पाया है स्टैंडर्ड मॉडल। इसी को खोजा जा रहा है इस मॉडल के द्वारा।
कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियां हैं, इनको देख लेते हैं। इसमें अनुसंधान और विकास से रिलेटेड कुछ न्यूज हैं, उसको देख लेते हैं। एक है मंथन प्लेटफॉर्म। मंथन प्लेटफॉर्म क्या है? यह भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के कार्यालय ने इसकी घोषणा की है, इसका शुभारंभ किया है प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कार्यालय ने। क्यों किया गया इसकी शुरुआत? देश के भीतर विज्ञान और प्रौद्योगिकी के सभी क्षेत्रों को सक्षम और सशक्त बनाने के लिए इसकी शुरुआत की गई है। राज्य उत्कृष्ट अनुसंधान उत्कृष्टता योजना, ये सर्वश्योर योजना, ये याद रखिएगा। सर्वश्योर योजना राज्य और निजी विश्वविद्यालयों और कॉलेज में हाई एंड रिसर्च के लिए एक नई अभिनव योजना है। इसे विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड द्वारा शुरू किया गया है। सर्व विज्ञान सर्व विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अधीन एक सांविधिक निकाय है। यह सक्रिय शोधकर्ताओं को विज्ञान, इंजीनियरिंग और मात्रात्मक सामाजिक विज्ञान के अग्रणी क्षेत्रों में अनुसंधान करने के लिए अनुसंधान सहायता प्रदान करेगा। वृत्तिका रिसर्च इंटर्नशिप, ये किस क्षेत्र में दी जाने वाली है? वृत्तिका प्रशिक्षण और कौशल इंटर्नशिप के माध्यम से विज्ञान में प्रारंभ तथा अभ्यास का आह्वान करता है। यह विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के तहत विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड द्वारा प्रायोजित है। इसका उद्देश्य विश्वविद्यालयों और कॉलेजों के होनहार स्नातकोत्तर छात्रों को एक्सपोजर एवं व्यवहारिक क्रियाशील अनुसंधान कौशल विकास अनुभव प्राप्त करने का अवसर प्रदान करना है। Student programme for Ayurveda research Ken Spark कार्यक्रम, Ken Spark programme. Spark programme का उद्देश्य युवा स्नातक छात्रों के शोध शोध विचारों का समर्थन करना है। केंद्रीय आयुर्वेदिक विज्ञान अनुसंधान परिषद देश भर के आयुर्वेद कॉलेजों में नामांकित युवा स्नातक छात्रों को रिसर्च फेलोशिप रिसर्च फेलोशिप प्रदान करेगा आयुर्वेदिक छात्रों को। आयुष मंत्रालय के तहत आयुर्वेद से संबंधित मामलों पर सर्वोच्च निकाय है सी सी आर ए एस। यह आयुर्वेद में वैज्ञानिक आधार पर अनुसंधान करने, समन्वय करने, सूत्रबद्ध करने, विकसित करने और बढ़ावा देने का कार्य करता है। केन स्पार्क, ये स्पार्क प्रोजेक्ट किससे रिलेटेड है? आयुर्वेद से रिलेटेड है, ये याद रखिएगा। Scientific research infrastructure sharing maintenance and networks SHRIMAN, ये एक श्रीमान गाइडलाइंस है। श्रीमान गाइडलाइंस किससे रिलेटेड है? यह विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने जारी किए गए हैं। ये सार्वजनिक रूप से वित्त पोषित वैज्ञानिक अनुसंधान और विकास अवसंरचना तक बेहतर पहुंच तथा साझाकरण के लिए जारी किए गए हैं। वैज्ञानिक अनुसंधान और विकास अवसंरचना तक बेहतर पहुंच के लिए श्रीमान दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। इसमें नेटवर्किंग और क्लस्टर दृष्टिकोण शामिल है। ये अतिरेक को कम करने और उपकरणों की अधिक विविधता प्राप्त करने के लिए क्लस्टर सेंट्रल इंस्ट्रूमेंट फैसिलिटी निर्मित करते हैं। सीसीआईएफ उद्योगों, विशेषकर सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यमों और स्टार्टअप्स के साथ भी गठबंधन करेगा।
भारत में सड़कों को वाहनों के लिए सुरक्षित बनाने हेतु आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित आई रास्ते आई रास्ते, ये याद रखिएगा, आई रास्ते समाधान लाया गया है। कहे के लिए सड़कों को वाहनों के लिए सुरक्षित बनाने हेतु ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, आई रास्ते। आई रास्ते प्रौद्योगिकी और इंजीनियरिंग के माध्यम से सड़क सुरक्षा के लिए बुद्धिमत्तापूर्ण समाधान प्रदान करता है। यह परियोजना सड़क दुर्घटनाओं की समस्या से निपटने के लिए नागपुर में लागू की जा रही है। आई रास्ते परियोजना नागपुर में लागू की जा रही है। आई रास्ते, ये याद रखिएगा। यह परियोजना विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा समर्थित है। क्रियान्वयन आईआईटी हैदराबाद कर रहा है। इसे डीएसटी के इंटरडिसिप्लिनरी साइबर फिजिकल सिस्टम्स पर राष्ट्रीय मिशन के तहत क्रियान्वित किया जा रहा है। निधि प्रयास, निधि प्रयास क्या है? टीजीपी बायोप्लास्टिक्स को सिंगल यूज प्लास्टिक्स के उपयोग को कम करने के लिए सहायता प्रदान की गई थी। इस परियोजना के प्रोटोटाइप विकास के लिए निधि प्रयास विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग, नीति आयोग तथा संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन के तहत सीड फंडिंग प्राप्त हुई है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने national initiative for developing and harnessing innovations कार्यक्रम शुरू किया है। निधि के तहत promoting and accelerating young and aspiring innovators and startups कार्यक्रम शुरू किया गया है निधि के, इस निधि प्रोग्राम के तहत। इसके अंतर्गत स्थापित प्रौद्योगिकी व्यवसाय इंक्यूबेटर को प्रयास अनुदान दिया जाता है। कुछ अन्य चीज़ें जो न्यूज में है, वैज्ञानिक सामाजिक उत्तरदायित्व। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने वैज्ञानिक सामाजिक उत्तरदायित्व दिशा निर्देश दो हज़ार बाईस जारी किए गए हैं। इसके प्रमुख बिंदु क्या हैं? प्रत्येक ज्ञान संस्थान अपने प्रत्येक ज्ञान संस्थान अपने वैज्ञानिक सामाजिक उत्तरदायित्व लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अपनी कार्यान्वयन योजना तैयार करेगा। यह योजना ज्ञान आधारित संस्थान के परामर्श से निर्मित करेगा। इस ज्ञान आधारित संस्थान को एंकर वैज्ञानिक संस्थान कहा जाता है। समय समय पर संस्थागत परियोजनाओं और व्यक्तिगत गतिविधियों का आकलन करने के लिए एंकर वैज्ञानिक संस्थान सहित प्रत्येक संस्थान में एसएसआर मूल्यांकन प्रकोष्ठ को स्थापित किया जाएगा। किसी ज्ञान आधारित संस्थान की एसएसआर गतिविधियों और परियोजनाओं को आउटसोर्स या उप अनुबंधित नहीं किया जाएगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, ग्राफीन इंपॉर्टेंट टॉपिक एक हो जाता है। Centre for nano and soft sciences की एक टीम ने graphene stabilised tube tunable tunable photonic centre for nano and soft sciences sense की एक टीम ने graphene stabilised tunable photonic crystal विकसित किया है। यह अधिक टिकाऊ और बेहतर परावर्तक डिस्प्ले तथा लेजर डिवाइस बन सकता है। फोटोनिक क्रिस्टल, इन्हें याद रखिएगा कि ग्रेफीन का उपयोग लेजर डिवाइस के रूप में भी किया जा सकता है।
ये ग्राफीन वगैरह एग्जाम में पूछता रहता है। इसका यूज किसमें हो सकता है? लेजर डिवाइस के रूप में भी यूज हो सकता है। परावर्तक डिस्प्ले तो पहले से यूज हो रहा है। फोटो, फोटोनिक क्रिस्टल प्रकाशीय नैनो संरचनाएं होती हैं। इनमें अपवर्तक सूचकांक समय समय पर बदलता रहता है। उदाहरण के लिए तितली के पंख, मोर पंख आदि, ये भी नैनो टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी से ही बने होते हैं। ग्राफीन में कार्बन परमाणुओं की एकल परत होती है। कार्बन परमाणु की एकल परत होती है। ये परमाणु मधुमक्खी के षटकोणीय छत्ते जैसी जाली के रूप में कसकर बंधे होते हैं। यह एक कार्बन का प्रारूप है, ये तो पता ही है। विशेषताएं क्या हैं? यह अब तक ज्ञात सबसे मजबूत तथा सबसे पतला यौगिक है। यह एक परमाणु जितना मोटा होता है, साथ ही यह ऊष्मा और विद्युत का सुचालक भी होता है। ग्राफीन ऊष्मा और विद्युत दोनों का सुचालक होता है। इसका उपयोग ऊर्जा, दूरसंचार, इलेक्ट्रॉनिक सेंसर और इमेजिंग, बायोमेडिकल और प्रौद्योगिकी में भी किया जाता है। अगले, अगला टॉपिक है एथिलीन ग्लाइकॉल। यह क्या है? यह एक रंगहीन और गंधहीन एल्कोहलिक यौगिक है। एथिलीन ग्लाइकॉल रंगहीन, गंधहीन एल्कोहलिक यौगिक है। इसका सेवन स्वास्थ्य के लिए घातक हो सकता है। यह कमरे के तापमान पर एक सिरप या चिपचिपे तरल जैसा होता है। इसका ज़्यादातर इस्तेमाल ऑटोमोटिव एंटीफ्रीज के रूप में और पॉलीएस्टर फाइबर के निर्माण में किया जाता है। एथिलीन ग्लाई, एथिलीन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल ऑटोमोटिव एंटीफ्रीज और पॉलीएस्टर फाइबर के निर्माण में किया जाता है। यह हाइड्रोलिक ब्रेक फ्लूइड, स्टै-, स्टैम्प पैड की स्याही, बॉल पॉइंट पेन, साल, सॉल्वेंट्स, पेंट, सौंदर्य प्रसाधन, प्लास्टिक आदि में भी पाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको देख लीजिएगा। डाइथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल अपमिश्रक हैं। इनका इस्तेमाल कभी-कभी लागत में कटौती करने के लिए तरल दवाओं जैसे सिरप में सॉल्वेंट के रूप में अवैध रूप से भी किया जाता है। पॉली, पॉलीथीन ग्लाइकॉल, इसको याद रखिएगा कि इसका इस्तेमाल ऑटोमोटिव एंटीफ्रीज और पॉलिएस्टर फाइबर के निर्माण में किया जाता है। यह हानिकारक होता है, घातक हो सकता है, रंगहीन, गंधहीन एल्कोहलिक यौगिक होता है। अगला टॉपिक है सिंगल क्रिस्टलीन स्कैंडियम नाइट्राइड। यह विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने स्कैंडियम नाइट्राइड नामक एक विशेष पदार्थ की खोज की है। यह पदार्थ अवरक्त प्रकाश को नवीकरणीय ऊर्जा में परिवर्तित कर सकता है। स्कैंडियम नाइट्राइड ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। किसने खोज की है? विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने खोज की है, जो कि अवरक्त प्रकाश को नवीकरणीय ऊर्जा में परिवर्तित कर सकता है। स्कैंडियम नाइट्राइड उच्च दक्षता के साथ अवरक्त प्रकाश को उत्सर्जित कर सकता है, अवरक्त प्रकाश का पता लगा सकता है और इसे संशोधित कर सकता है। यह पदार्थों के समान कुल जैसे गैलियम नाइट्राइड से संबंधित है।
और स्कैंडियम नाइट्राइड आधुनिक कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर या सिलिकॉन चिप प्रौद्योगिकी के अनुरूप है, इसलिए इसे ऑन चिप ऑप्टिकल संचार उपकरणों के लिए आसानी से एकीकृत किया जा सकता है। स्कैंडियम नाइट्राइट, ये याद रखिएगा। अगला है कार्डी gold nano particle. Cardi gold nano particle, इसको भी रखिएगा, न्यूज में था, इसको पूछा जा सकता है। इसे मानव शरीर में दवा वितरण को तेज और सुनिश्चित करने के लिए विकसित किया गया है। कार्डी गोल्ड नैनो पार्टिकल्स मानव शरीर में दवा के तेज वितरण और को सुनिश्चित करने के लिए विकसित किया गया है। इन नैनोकणों को कार्डिसेप्स मिलिटरिस, एक उच्च मूल्य परजीवी कवक के अर्क और गोल्ड सॉल्ट्स के संश्लेषण से प्राप्त किया गया है। कार्डिसेप्स मिलिटरिस, ये नाम याद रखिएगा, यह एक कवक है। कार्डिसेप्स मिलिटरिस उच्च मूल्य जीवी एक कवक है। ये तो इसका एक्सट्रैक्ट अर्क निकाला जाता है, उबाल उबाल के जो भी निकालते हो इसका एक्सट्रैक्ट निकाला जाता है और गोल्ड साल्ट साल्ट्स के संश्लेषण से कार्डी गोल्ड नैनो पार्टिकल्स प्राप्त किए जाते हैं। यह चार भारतीय संस्थानों के वैज्ञानिकों का एक सहयोगात्मक प्रयोग का एक परिणाम है। निक्स्टामलाइजेशन, निक्स्टामलाइजेशन एक अध्ययन ने इस तथ्य पर प्रकाश डाला है कि कैसे माया सभ्यता के लोगों ने अपनी मक्का, मक्का, मक्का मदीना वाला मक्का नहीं, मक्का यानी मेज को रासायनिक प्रक्रिया के साथ फोर्टिफाइड किया था। कब? माया सभ्यता के लोग, ये मध्य अमेरिका महाद्वीप में रहते थे माया सभ्यता के लोग, जो कि ब्रिटिश लोगों ने इनको ख़त्म कर दिया है। तो वो लोग मक्का को फोर्टिफाइड करते थे। इस प्रक्रिया को निक्स्टामलाइजेशन कहा जाता था। निक्स्टामलाइजेशन एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा मेसो अमेरिका के प्राचीन लोग, जैसे मानव सभ्य, मानव, माया सभ्यता के लोग अपनी मक्का को एक क्षारीय घोल में भिगोकर पकाते थे। इस प्रकार वे मक्का को अधिक स्वादिष्ट, पौष्टिक और गैर विषाक्त बनाते थे। इस प्रक्रिया के द्वारा सुनिश्चित किया जाता था कि मक्के में अमीनो एसिड, कैल्शियम और vitamin B twelve, B two, B twelve नहीं, विटामिन बी टू होता है। इनका मानव शरीर द्वारा उपयोग किया जा सकता है। यह प्रक्रिया मक्का में मौजूद कुछ माइटोटॉक्स, माइको, माइको, माइक्रोटॉक्सिन्स को भी समाप्त कर देती है। कौन सी? निक्स्टामलाइजेशन। यह मक्के के मेज के फोर्टिफिकेशन से रिलेटेड है, मेज के फोर्टिफिकेशन से रिलेटेड है। अगर आप यहाँ तक एंड तक बने हुए हैं तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू। अगला अभी तीन टॉपिक और बचे हुए हैं, इनके लिए अलग से वीडियो बनाया जाएगा। Thank you for watching.